तो welcome to my YouTube channel Jojas study. मैं हूं Jyoti Gupta. मैं लेकर आई हूं टेंथ क्लास की मैथ्स, जिसके एक्सरसाइज है 5.2 और क्वेश्चन जो है वो हमारा तीसरा है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त स्थानों के पदों को ज्ञात करना है। मतलब रिक्त स्थान जो है वो हमको दे दिए गए हैं, उसी के हिसाब से हमें मान जो है वो निकालने हैं कि इस पद में क्या मान आने वाला है। तो चलिए पहला क्वेश्चन जो है वो हमारा क्या है, ठीक है, तीसरे का पहला पार्ट जो है वो है दो कॉमा, यहाँ पर रिक्त स्थान है, फिर कॉमा में छब्बीस दिया गया है, ठीक है। अब हमें जो ए टू मतलब दूसरा पद जो है वो हमें पता नहीं है, ये हमारा क्या है, प्रथम पद है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए वन लिख सकते हैं। ये हमारा क्या है, ये हमारा ए टू है और ये हमारा क्या है, ए थ्री है। ए थ्री पता है, ए वन पता है और हमको ए टू नहीं पता है। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में क्या फॉर्मूला पढ़ा था, वो हमने पढ़ा था A N is equal to A A plus N minus one into D, ये हमने फॉर्मूला पढ़ा था, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हम लगाएंगे। आप सोच रहे होंगे ये फॉर्मूला हम क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि भाई हमें यहाँ से इतनी श्रेणी से हमें सार्वांतर जो है वो पता नहीं चल पा रहा है। सार्वांतर कैसे निकलता है, सेकेंड पद में से फर्स्ट पद जो होता है वो हटाते हैं, या दो क्रमागत पदों का अंतर जो होता है वही हमारा सार्वांतर होता है। पर यहाँ पे दो क्रमागत पद बन ही नहीं पा रहे हैं, तो सार्वांतर हम कैसे निकालेंगे। इसके लिए हमें यही फॉर्मूला जो है वो लगाना पड़ेगा। क्या है formula, A N is equal to A plus N minus one into में डी, ये जो है फार्मूला हम लगाएंगे। देखो ये फार्मूला लगाने का कारण क्या है भाई, ए एन अगर हम इसको हम ए एन ले लेते हैं, मतलब ए एन की जगह पे हमने क्या लिख दिया है, ए थ्री लिख दिया है, ठीक है। ए तो हमारा यही ए वन ही है, ठीक है, इसको चाहे तो ए वन लिख दो, तो चाहे तो ए लिखो। ए हमारा क्या है, प्रथम पद होता है, तो प्रथम पद हमारा क्या है, ए वन है, ठीक है। और एन हमारा क्या है, एन जो है वो हमारा तीसरा पद है ना, तो एन की ये हमारा तीसरा पद है ना, वन टू थ्री तीसरा पद है, तो एन की जगह पे थ्री लिख दिया, माइनस वन लिख दिया, और डी जो है वो हमें पता नहीं है, ठीक है। अब सारे मान जो है रख सकते हैं। ए थ्री जो है इसका मान क्या था हमारा, ये हमारा छब्बीस था, लिख दिया। ए वन जो है वो हमारा क्या था, टू था, लिख दिया। अब तीन में से हमने एक घटाया तो हमारा दो आया, और डी इसके साथ में है तो डी हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे, टू डी को इधर लिख लिया, क्या किया, दो को हम उधर ले गए तो छब्बीस में से दो हमारा घट गया, तो छब्बीस में से दो दो घटा तो हमारा चौबीस आ गया। इधर हमारा टू डी था, अब हमने इसको काट दिया, दो एक कम दो और दो एक कम दो, दो दूनी चार आठ चार, ठीक है। तो डी का मान जो है वो हमारा क्या आ गया, बारह आ गया। मतलब हमें सार्वांतर जो सार्वांतर है जो वो हमें पता चल गया। क्या पता चला है, सार्वांतर पता चला है अभी, जो कि हमारा क्या है, बारह है। अब हमें सार्वांतर पता चल गया है तो हम ए टू निकाल सकते हैं। तो ए टू जो है वो हमारा कैसे निकलेगा, यहीं पे हम बता देते हैं, ठीक है। ए टू जो है वो हम सिंपल से ऐसे करेंगे, ए टू निकलेगा, ए वन जो है उसमें अगर हम जो हमारा डी है वो जोड़ेंगे तो हमें ए टू पता चल जाएगा। ए वन जो है वो हमारा दो है, डी जो है वो हमारा बारह आया है, तो हम कह सकते हैं कि हमारा ए टू जो है वो कितना आया है, चौदह आ जाएगा। क्या आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं कैमरे को थोड़ा नीचे कर देती हूँ, अब आपको दिख रहा होगा अच्छे से। ए टू जो है वो हमारा चौदह आ गया है, तो यहाँ पे आप चौदह जो है भर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। अब हम करेंगे अपना दूसरा क्वेश्चन। ठीक है, तो दूसरा हमारा क्वेश्चन क्या है, अब हमारा दूसरा पार्ट, तो दूसरा पार्ट जो है उसमें डैश लगा हुआ है, फिर हमारा तेरह लिखा हुआ है, फिर उसके बाद डैश है, फिर हमारा तीन लिखा हुआ है। इस तरीके से हमारा क्वेश्चन जो है वो दिया गया है। अब इस क्वेश्चन में यहाँ पे डैश लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे डैश लगा हुआ है, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ नहीं है। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं फिर से लिख दे रही हूँ, डैश कॉमा तेरह कॉमा डैश फिर हमारा तीन। इस तरीके से श्रेणी जो है वो हमको दी गई है। इसमें हमको पहला पद भी नहीं पता है, तीसरा पद भी नहीं पता है। ये जो है वो हमारा क्या है, ए वन है, ये हमारा क्या है, ए टू है, और ये हमारा क्या है, ए थ्री है, और ये हमारा क्या है, ए फोर है। ठीक है, ये हमारा इस तरीके से दिए गए हैं। अब हम क्या करेंगे, यही जो फॉर्मूला है A N equal to A plus N minus one into D, तो यही हम लगा देंगे। ठीक है, तो इस बार हमारा फॉर्मूला तो यही रहेगा, A N equal to A plus N minus one into में डी। फिर हमारा ए एन जो है वो हम क्या ले रहे हैं, ए टू ले रहे हैं। ठीक है, क्या ले रहे हैं, ए टू ले रहे हैं। ठीक है, ए हमें पता नहीं है तो ए लिख दिया हमने। एन जो है क्या है, दूसरे नंबर पे है तो दो कर दिया, माइनस वन कर दिया। डी भी हमको पता नहीं है तो डी भी हमने लिख दिया। और ए टू की वैल्यू हमारी क्या निकल के आई है, ए टू की वैल्यू जो है वो हमारी तेरह है। ठीक है, और ए हमने लिख दिया, पता नहीं है, और इसमें से ये ए घटाया, दो में से एक गया, एक बचा, तो एक तो हम लिखते नहीं है, तो ए प्लस डी मतलब तेरह जो है ए प्लस डी बराबर हमारा क्या आ गया, इस इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ए प्लस डी बराबर तेरह। इसको हमने पहली समीकरण मान ली। ठीक है, अब हम करेंगे ए फोर को लेकर, तो ए फोर हमारा क्या हो जाएगा, यही इसी फॉर्मूले में ए एन की जगह पे ए फोर लिख दिया। फॉर्मूला हमारा ए, यहाँ पे ए वन चाहे तो कर लो, ठीक है, चाहे तो ए ही रखा रहने दो, आपकी मर्जी है। ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ए कर लो चाहे ए वन कर लो, ए और ए वन जो है वो हमारे सेम ही है। ठीक है, A plus N minus one, N हमारा कितना है, चार है, और वन कर दिया, और डी तो पता ही नहीं है, तो इस बार ए फोर की जो वैल्यू थी वो हमारी तीन थी, और ए लिख दिया प्लस में तीन में चार में से एक गया तीन आया, और हमने डी लिख दिया, मतलब ए प्लस थ्री डी की वैल्यू जो है वो हमारी क्या आई, तीन आई। इसको हमने समीकरण नंबर दो कर दिया। अब हमें दो समीकरण जो है वो पता चल गए। अब हम क्या करेंगे, समीकरण एक को इससे घटा देंगे। ठीक है, ये हमारा प्लस के है ना, तो हमें घटाना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक माइनस समीकरण दो से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, घटाएंगे। जब हम घटाएंगे तो हमारा कैसे होगा, यहाँ डी लिखा हुआ था तो हम यहाँ पे ए प्लस डी बराबर तेरह जो है वो हम लिख लेंगे। फिर हमारा क्या था, a minus A plus three D, तो हम यहाँ पे ए प्लस थ्री डी बराबर में तीन लिख देंगे। अब हमारे हम घटा रहे हैं तो घटा रहे हैं तो सारे नीचे वाले चिन्ह जो हैं वो हमारे चेंज हो जाएंगे। ये प्लस का था तो माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का था तो ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का था तो ये माइनस का हो जाएगा। ये तो हमारे कट गए, ये प्लस का डी, ये माइनस का क्या हो जाएगा थ्री डी। तो हमारा क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा हमारा, यहाँ पे लिखे ले रहे हैं माइनस का टू डी बचेगा और इधर हमारा इसमें से घट जाएगा तो हमारा बचेगा प्लस का दस बचेगा, ठीक है। काट देंगे, दो एक कम दो, दो पंचे दस, तो डी जो है वो हमारा माइनस उधर चला जाएगा, माइनस का पाँच आ जाएगा। मतलब सार्वांतर जो निकला है वो हमारा क्या निकला है, माइनस का पाँच निकला है। अब हमें सार्वांतर जो है वो पता चल गया, अब हम निकाल सकते हैं ए टू। तो ए टू जो है वो कैसे निकलेगा, जो हमारा ए वन है उसमें हम डी जोड़ देंगे, ठीक है। तो ए वन जो है वो हमें पता नहीं है फिलहाल अभी, ठीक है। ए वन हमें पता नहीं है तो हमें ए वन भी निकालना होगा, या ए वन हमें निकालना है तो ए वन जो है अब डी को ए टू में से घटा देंगे, ए टू माइनस डी कर देंगे, ठीक है। तो ए टू जो है वो हमारा कितना था तेरह, डी जो है वो हमारा कितना है माइनस का पाँच, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, तेरह लिखेंगे, माइनस माइनस की गुणा प्लस हुई पाँच, तेरह पाँच हमारा क्या हो गया अठारह। मतलब ए वन जो है वो हमारा क्या आ गया है अठारह आ गया है। अब ए वन हमें पता है, अब हम आसानी से ए थ्री भी निकाल सकते हैं ना। तो ए थ्री कैसे निकलेगा, ए टू में हम क्या जोड़ देंगे, ए ए टू में डी जोड़ देंगे। तो ए टू जो है वो हमारा तेरह है, डी जो है वो हमारा माइनस का क्या है पाँच है। अब तेरह में से पाँच जब हमारा घट जाएगा तो हमारा क्या बचेगा, आठ पाँच तेरह, तो हमारा आठ बचेगा। तो मतलब ए थ्री जो है वो हमारा क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। इस तरीके से हम भर सकते हैं। ए वन जो है वो हमारा आठ अठारह आया और ये हमारा आया है आठ। इस तरीके से दूसरा पार्ट भी हमारा जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। जल्दी से नोट कर लीजिए, फिर हम अपना कराएंगे अगला पार्ट। तो अब है हमारा नेक्स्ट पार्ट जो है हमारा तीसरा, ठीक है। तो तीसरा पार्ट जो है उसमें हमको दिया गया है पाँच कॉमा में डैश कॉमा डैश, फिर है हमारा कॉमा में नौ सही एक बटे दो। ये हमको क्या है, एक सीरीज़ दी गई है, ठीक है। तो पाँच जो है वो हमारा क्या है, ए वन है, ये हमारा क्या है ए टू है, ये हमारा ए थ्री है और ये हमारा क्या है ए फोर है। इसको चाहे तो आप इसको सही करके लिख सकते हो क्या, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, उन्नीस बटे दो आप इसको भी लिख सक लिख सकते हो, ठीक है। तो ये उन्नीस बटे दो है, ये हमारा ए फोर हुआ जाके।
अब हम क्या करेंगे, ए वन तो हमको पता है, वही हमारा फार्मूला लगेगा, A N is equal to A plus N minus one into में डी। तो ए एन जो है वो हमको, हम क्या लें, ए फोर ले लेते हैं, ठीक है, ए फोर हम ले लेते हैं क्योंकि ए फोर हमको पता है, ठीक है, और ए वन भी हमको पता है, ठीक है। ए वन लिख दिया, ए की जगह पे ए वन लिख दिया क्योंकि ए ही हमारा ए वन है। एन जो है वो चौथा पद है तो एन की जगह पे चार लिख दिया, माइनस वन लिख दिया। डी जो है वो हमको पता नहीं है तो डी भी हमने लिख दिया। ए फोर की वैल्यू जो है वो हमारी उन्नीस बटे दो है, ए वन जो है वो हमारा कितना है, पाँच है, और ये जो हमने घटाया तो तीन आ गया, थ्री डी हुआ। अब हम डी की वैल्यू जो है आसानी से निकाल सकते हैं। क्या करेंगे, थ्री डी को हम लिखा रहने देते हैं इधर और इसको इधर ले जाते हैं, तो उन्नीस बटे दो माइनस का पाँच हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे, पाँच के नीचे चाहें तो एक मान लो, तो सॉल्व करना थोड़ा आसान हो जाता है, ठीक है। क्या करेंगे, दो एक कम दो करेंगे, उन्नीस से कम उन्नीस करेंगे, माइनस लिखेंगे, पाँच दूनी दस करेंगे, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, नौ बटे दो आ जाएगा। क्या आ जाएगा ये हमारा, इधर थ्री डी चल रहा था ना, तो थ्री डी की वैल्यू जो है इतनी आई है, हम काट भी सकते हैं, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तो डी की वैल्यू जो है वो हमारी क्या आ गई, तीन बटे दो आ गई। तो सार्वांतर हमारा कितना आ गया, तीन बटे दो आ गया है। तो जल्दी से नोट करिए, जब हमें सार्वांतर जो है पता चल गया, हम आसानी से ए टू ए थ्री जो है वो हम निकाल सकते हैं। तो चलिए इसको थोड़ा सा रफ कर देते हैं। अब यहीं पे हम अपना ए टू जो है वो लिख लेंगे। तो ए टू हमारा कैसे निकलेगा, ए टू जो है हमारा निकलेगा, हम क्या करेंगे, जो हमारा ए वन था इसमें हम डी जोड़ देंगे। तो ए वन जो है वो पाँच है, डी हमारा क्या है, तीन बटे दो है, तो जोड़ेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, पाँच सही तीन बटे दो, ठीक है। ये इस तरीके से होता है, ये हमारे कुछ ट्रिक्स होती है। अगर आप सीखना चाहते हो तो हमारे Jojas Study साइंस वाले चैनल पे आ जाइए। शाम को आठ बजे हमारी लाइव क्लास चलती है, बहुत सारे बच्चे आते हैं। इस तरीके की ट्रिक्स डायरेक्ट सॉल्व करने वाला अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो आ जाइए हमारे चैनल पे। तो चाहे तो इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच दूनी दस, तीन तेरह, ठीक है, तेरह बटे दो भी लिख सकते हैं और ये भी लिख सकते हैं। ये जो है ए टू जो है वो हमारा क्या आ जाएगा, पाँच सही तीन बटे दो हमारा आंसर हो गया है। अब हमें ए थ्री भी निकालना है, तो ए थ्री कैसे निकलेगा, ये जो हमारा तेरह बटे दो आया है इसमें हम डी जोड़ देंगे, तो डी हमारा क्या है, तीन बटे दो है, ठीक है। तो हमारा हर जो है वो सेम है, तो क्या हो जाएगा, ऊपर वाले डायरेक्ट जुड़ जाएंगे। तेरह तीन सोलह बटे दो काट देंगे, दो एकम दो, दो अठे सोलह। ए थ्री जो है वो हमारा क्या आ जाएगा, ए थ्री जो है वो हमारा आठ आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे हमारा क्या क्या वैल्यूज़ आई हैं। आठ जो है वो हमारा ए ए थ्री आया है और ए टू जो है वो आया है तेरह बटे दो, ठीक है। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, पाँच दूनी दस तीन तेरह, यहाँ पे हम लिख दें पाँच सही तीन बटे दो और यहाँ पे लिख देंगे आठ। इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है हमारा ये वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया। तो जल्दी से नोट कर लीजिए।
एक दो, अब हमारा है चौथा पार्ट, ठीक है। इसको रफ कर देते हैं, तब तक आप उसको नोट करिए। जुकाम बहुत तेज हुआ है मुझे। तो अगला पार्ट जो है वो है माइनस का चार comma dash comma dash comma dash, चार बार डैश लगा हुआ है, तीन बार हो गया, फिर है हमारा छः। ये हमारा क्वेश्चन है, इसको भी हमें सॉल्व करना है। तो कैसे करेंगे, कुछ नहीं, इसको भी हमें पता है कि ए, ये हमारा ए वन है, ये हमारा ए टू है, ये हमारा ए थ्री है, ये हमारा ए फोर है, ये हमारा ए फाइव है और ये हमारा ए सिक्स है, ठीक है। इतने पद जो हैं वो हमको दिए गए हैं। तो ए वन जो है वही हमारा क्या है, ए है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। हमारा फॉर्मूला होता है A N equal to A plus N minus one into में डी, ठीक है। अब हम, हमें कुछ तो पता नहीं है, कुछ पता नहीं है, सिर्फ ये पता है, तो हम ए एन की जगह पे ए सिक्स रख देंगे, ठीक है। ए, ए क्या है हमारा, ए वन है, ठीक है, ए वन है तो ए वन की वैल्यू हमारी कितनी है, माइनस का चार, फिर प्लस किया, एन जो है हमारा, हमारा कितना है, एन की जगह पे सिक्स लिखा है ना, तो सिक्स लिख दिया, माइनस वन कर दिया, और डी जो है वो हमें पता ही नहीं है, डी ही हम निकाल रहे हैं फिलहाल। ए सिक्स की वैल्यू कितनी है, सिक्स है, और माइनस फोर लिख लिया, छः में से एक गया तो हमारा पाँच आया और डी लिख दिया है। तो डी की वैल्यू हमारी कैसे निकलेगी, फाइव डी हमने लिख लिया इधर ही, और छः के इधर आ जाएगा हमारा चार, इधर आ जाएगा तो प्लस का चार हो जाएगा, मतलब दस हो गया, ठीक है। अब काट सकते हैं, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, मतलब डी की वैल्यू जो है वो हमारी क्या आ गई है, दो आ गई है। अब हम सारी चीज़ें निकाल सकते हैं। तो ए टू जो है वो हमारा ए टू, ठीक है, कैसे निकलेगा, ए टू जो निकलेगा, ए वन में हम डी जोड़ देंगे, तो ए वन जो है वो हमारा माइनस का चार है, डी जो है हमारा प्लस का दो है, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, माइनस का दो आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ए टू, ये हो गया आंसर। ए थ्री निकालना है तो क्या करेंगे, ए टू जो आया है इसमें हम डी जोड़ देंगे, ए टू जो है वो हमारा माइनस दो आया है और डी इसमें जोड़ देंगे, हमारे दोनों कट जाएंगे तो हमारा शून्य आ जाएगा ए थ्री। अब हम निकालेंगे ए फोर, ए फोर कैसे निकलेगा, ए थ्री जो आया उसमें डी जोड़ देंगे, ए थ्री हमारा आया है ज़ीरो और इसमें डी जोड़ेंगे तो डी हमारा क्या है दो, तो मतलब ये हमारा आ गया दो। अब हमें ए फाइव निकालना है तो ए फाइव कैसे नहीं निकलेगा, ए फोर में हम डी जोड़ देंगे, ए फोर जो है वो हमारा दो है, डी इसमें जोड़ेंगे तो डी हमारा जीरो है, तो ये हमारा ए फोर जो है वो हमारा क्या निकला है, दो निकला है, डी जो है वो हमारा दो है, तो दो और दो हमारा चार हो गया। तो ये जो वैल्यूज़ आई हैं ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। ये हमारा माइनस दो, ये हमारा जीरो, ये दो, ये है चार, इस तरीके से सारी वैल्यू जो हैं वो हमारी रख दी जाएंगी और हमारे आंसर जो हैं वो सारे आ चुके हैं। तो जल्दी से नोट कर लीजिए। अब हमारा लास्ट पार्ट बचा है, ठीक है, तो तब तक मैं इसको रफ कर देती हूँ, अब कराती हूँ अपना लास्ट पार्ट। बहुत इजी क्वेश्चन है, कुछ भी ऐसा नहीं है इन क्वेश्चंस में जो आपको समझ में ना आए।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर है वो टू। अब हमारा पांचवा पार्ट है, ये है हमारा डैश कॉमा में अड़तीस कॉमा में dash comma dash comma dash, फिर कॉमा में है हमारा बाईस, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन, इसमें भी हमारी समीकरण बनेंगी जाके, ठीक है। तो समीकरण बनके हमारा क्वेश्चन होगा। तो अब हम क्या करेंगे भाई, ये हमको पता है ए वन है और ये हमारा ए टू है, ये हमारा ए थ्री है, ये हमारा ए फोर है, ये हमारा ए फाइव है और ये हमारा ए सिक्स है, ठीक है। हमें किसके बारे में पता है, ए टू के बारे में पता है। तो पहले हम अपना फॉर्मूला लिख लेते हैं, N is equal to A plus N minus one into में डी। इस तरीके से सबसे पहले फॉर्मूला लिख लिया। अब हमको क्या करना है भाई, ए एन जो है वो हमारा क्या है, ए टू है, ए जो है वो हमारा क्या है, ए वन है, और ए वन को चाहे तो आप ए ही रखो, ज़्यादा बेटर है, ठीक है। एन जो है वो हमारा दूसरा पद है तो दो लिख लिया, माइनस वन कर दिया, डी हमको पता नहीं है, और ए टू की वैल्यू जो है वो हमारी अड़तीस है, ठीक है। ए प्लस ये हम इसमें से घटाया तो एक आया, एक लिखते नहीं है तो मतलब A plus D, A plus D जो है वो हमारा क्या आया है, अड़तीस आया है। चाहे तो आप ए की वैल्यू भी रख सकते हो, ए की वैल्यू चाहे तो आप इस तरीके से भी रख सकते हो, ए की वैल्यू जो है वो अड़तीस माइनस डी, ठीक है, इस तरीके से भी आप कर सकते हो, ठीक है। चाहे तो वैसे कर लो, चाहे तो ऐसे कर लो, आपको जो सही लगे। अब हमारा अगला जो है ए सिक्स पता है तो ए सिक्स लिखेंगे और A plus N minus one, N जो है वो हमारा सिक्स है, माइनस वन कर दिया, डी हमें पता नहीं है, वैल्यू हमारी क्या है, माइनस का बाईस है, ए हमें पता नहीं है और इसमें से हमने घटाया तो पाँच आया, डी लिख दिया। मतलब हमारी जो वैल्यू आई है ये क्या आई है, माइनस बाईस जो है ए प्लस फाइव डी का योग हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, समीकरण एक का जो मान है, मतलब ए का मान जो है हम यहाँ पे रखने वाले हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक का मान समीकरण किसमें, दो में, ठीक है, समीकरण हम दो में रख देंगे। तो भाई हमारा माइनस का बाईस लिखा हुआ था, लिख लिया, ए लिखा हुआ था, ए की जगह पे हमारा लिख दिया जाएगा अड़तीस माइनस में डी और प्लस में फाइव डी था तो हम ये लिख दे रहे हैं। अब हम अड़तीस को इधर ले जाएंगे तो माइनस का बाईस पहले सा पहले से था, अड़तीस उधर गया तो हमारा माइनस का अड़तीस हो गया, ठीक है। और थोड़ा ऊपर लिख देते हैं इसको, माइनस का अड़तीस हो गया और इसको इसको घटाया तो हमारा प्लस का फोर डी बचा, क्या बचा, प्लस का फोर डी बचा। अब हम इसको ये दोनों हमारे जुड़ जाएंगे तो जुड़ के हमारे क्या होंगे, आठ और दो दस, तीन और दो पाँच और एक छः, और दोनों माइनस के थे तो माइनस लग जाएगा, इधर हमारा क्या हो जाएगा, बराबर में फोर डी थे था, ठीक है, बराबर में हमारा क्या था, फोर डी था। का चार से काट देंगे, चार एकम चार, चार एकम चार, दो बचा चार पंजे बीस, मतलब डी की वैल्यू जो है वो हमारे माइनस का पंद्रह आ गई। अब हमें डी की वैल्यू जो है वो पता चल गई है, तो हम आसानी से ए वन जो है वो निकाल सकते हैं। तो ए वन जो है वो हमारा कैसे निकलेगा, ए टू में से हम डी घटा देंगे, ठीक है। तो ए टू में से हम डी घटा देंगे, ए टू जो है वो हमारा अड़तीस है, इसमें से घटाना क्या है, डी, डी क्या है माइनस का पंद्रह, तो ठीक है, तो अड़तीस लिखेंगे हम, ठीक है, और माइनस माइनस की गुणा हमारी प्लस हो जाएगी, यहाँ पे पंद्रह लिखेंगे, ठीक है, पंद्रह लिखेंगे, ठीक। तो आठ पाँच तेरह हुआ हमारा, और तीन एक चार, आठ पाँच तेरह, तीन एक चार पाँच, तो ए वन जो है वो हमारा क्या आ गया, तिरपन आ गया है। ए वन क्या आया हमारा, तिरपन आ गया, ठीक है। अब हम क्या निकालेंगे, ए टू पता है, ए थ्री निकालेंगे, तो ए थ्री कैसे निकलेगा, ए टू में हम डी जोड़ देंगे। <coughs> तो ए टू जो है वो हमारा क्या था, अड़तीस था, डी हमने जोड़ा, डी हमारा क्या है माइनस का पंद्रह, ठीक है, माइनस का पंद्रह है, तो हम क्या करेंगे, अड़तीस लिखेंगे, प्लस माइनस की गुणा माइनस हुई, यहाँ पे पंद्रह करेंगे, ठीक है। तो इसमें से जब हम घटाएंगे, आठ में से पाँच गया तीन, और तीन में से एक गया दो, ये हमारा तेईस आ जाएगा प्लस का, मतलब ए थ्री जो है वो हमारा क्या आ जाएगा, तेईस आ गया। अब हम ए फोर निकालेंगे, ए फोर कैसे निकलेगा, ए थ्री में हम डी जोड़ देंगे, तो ए थ्री जो है वो हमारा तेईस आया है, ठीक है, इसमें हम डी जोड़े दे रहे हैं, डी हमारा माइनस का पंद्रह है, तो तेरह में से पाँच गया, सॉरी आठ, हमारा आठ आ गया। ए फोर जो है वो हमारा क्या आ गया, आठ आ गया। ए फाइव निकालना है, ए फाइव कैसे निकलेगा, ए फोर जो निकला है ए फोर जो है इसमें हम डी जोड़ देंगे। ए फोर जो है हमारा आठ है, डी जो है हमारा माइनस का पंद्रह है, घटाएंगे तो माइनस का सात आ जाएगा, मतलब ए फाइव जो है वो हमारा क्या आ जाएगा, माइनस का सात आ जाएगा। अब सारी सारी वैल्यू जो है हम रख देंगे, तो ए वन जो है वो हमारा क्या आया था, ए वन आया था हमारा तिरपन, ए टू जो है हमको पता ही है, ए थ्री जो है वो हमारा क्या आया था, ए थ्री आया था तेईस, ये आया था हमारा ए फोर आठ, ये आया था माइनस का सात। सारी वैल्यू जो है वो हमने निकाल दी है। इस तरीके से क्वेश्चन जो है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। उम्मीद है क्लास है जो है आपको अच्छी लगी होगी, तो भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना आप नहीं भूलेंगे, ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, साइंस अपनी साइंस वाले चैनल से पढ़ लीजिएगा।